41 मजदूर 17 दिन तक अंधेरी सुरंग में फंसे रहे। हम उनके बारे में कितना बुरा भला सोचते रहे। सच बताऊं, मेरे मन में हर वक्त बुरे ख्याल आते थे। जब मजदूर बाहर आए तो कैसे सजे संवरे आए। आज इस पर खुली बहस होगी, खुली बात होगी। सुरंग हादसे से जुड़े कई अन्य सवाल भी चर्चा का विषय रहेंगे। आप वीडियो पूरा नहीं देखते तो मेरी मेहनत बेकार चली जाती है। पूरा वीडियो देखकर लाइक और कमेंट करते हैं तो ये मेरा बोनस होता है। चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। जन सरोकारों की पत्रकारिता को आगे बढ़ाने के लिए आपके सहयोग की जरूरत है। डिटेल डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं सरकार की नहीं सरोकारों की बात, बात बोलेगी। मैं त्रिलोचन भट्ट। दोस्तों, पिछला वीडियो मैंने 22 नवंबर को बनाया था। उस दिन सुरंग में फंसे मजदूरों के बाहर आने की पूरी उम्मीद थी। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री उन्हें रिसीव करने मौके पर पहुंच गए थे, लेकिन उनके जाते ही मामला फंस गया। छह दिन और मजदूरों को सुरंग में रहना पड़ा। मैंने इस दौरान फिर से वीडियो बनाने का प्रयास किया, लेकिन हिम्मत नहीं हुई, जबकि मैं देख रहा था कि सुरंग के वीडियो खूब देखे जा रहे थे। बहरहाल सत्रह दिन तक सुरंग में फंसे मजदूरों के बारे में हम क्या कुछ नहीं सोचते रहे। बिज्जू नेगी जी ने लिखा भी, वे कितनी चहलकदमी करते होंगे, कितना बैठते होंगे, कितना सोते होंगे, क्या वे सो पाते होंगे, क्या उन्हें नींद ठीक से आ रही होगी, सोए में क्या उन्हें अच्छे बुरे सपने आते होंगे, क्या उन्होंने अपनी कोई सामूहिक व्यवस्था बना ली होगी, वे कहां और कैसे सोते होंगे, क्या एक साथ सोते होंगे या उन्होंने अपने अपने कोने तय कर लिए होंगे। हम उनकी बदहवासी की कल्पना करते रहे, लेकिन जब वे बाहर निकले, कैमरे पर दिखे तो लगा अरे हम तो बेकार ही ऐसा वैसा सोच रहे थे, ये तो नहाए धोए, दाढ़ी सेट किए, दांत चमकाए, नए नए कपड़े पहने लोग हैं। आपने सोचा कि क्या था ये सब? हम सत्रह दिन से उनके बारे में जो सोच रहे थे वो सच था या कैमरे पर हमें जो दिखा वो सच था? दरअसल सच वही था जो हम सोचते रहे थे। जो कैमरे पर दिखा वो सच नहीं था, एक ड्रामा था। बेकसूर मजदूरों की सत्रह दिन की यातना को वोट के लिए और कंस्ट्रक्शन कंपनी के हित के लिए इवेंट में बदला गया था। यह शर्म को गर्व में बदलने का मैनेजमेंट था। यह इवेंट इसलिए भी किया गया कि आम लोगों को यह दिखाया जा सके कि सुरंग का इस तरह से टूटना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देखा नहीं कितने खुश थे मजदूर, उनके चेहरे पर कैसी मुस्कान फैली हुई थी। वहां सुरंग में उनको किसी तरह की कोई दिक्कत थोड़ी ही थी। इसलिए इस घटना को लेकर सुरंगों का विरोध यदि कोई भविष्य में करता है तो वह ठीक नहीं है।
इस ड्रामेबाजी के लिए आपने एक पूरे दिन लोगों को इंतजार करवाया। सभी मजदूरों को बाहर निकालने, नहलाने धुलाने, दाढ़ी ठीक करवाने, बाल काटने, चेहरे पर क्रीम, बालों में तेल डालने, नए कपड़े पहनाने और मुख्यमंत्री के सामने उन्हें किस तरह से मुस्कुराना है यह सिखाने में मुझे लगता है पूरा दिन लगा होगा। इस तरह एक पूरे दिन आप जनता से झूठ बोलते रहे कि अब मजदूरों को निकालने का काम जल्दी शुरू होगा। इस इवेंट के जरिए कई दूसरे बड़े सवालों पर भी मिट्टी डालने का प्रयास किया गया। पहला सवाल यह है कि सुरंग बनाने वाली नवयुग इंजीनियरिंग कंपनी कहां है? उस कंपनी पर मुकदमा दर्ज क्यों नहीं हुआ? कंपनी को बचाने की साजिश देखिए कि मुख्यमंत्री ने जो एक एक लाख रुपए हर मजदूर को देने की घोषणा की और दे भी दिए हैं, वह राज्य सरकार की तरफ से दिए गए। क्यों नहीं कंपनी से हर मजदूर को पांच पांच लाख रुपए दिलवाए गए? आपने मजदूरों की बदहवासी को मैनेज कर उसे इवेंट बनाकर इस सवाल पर भी मिट्टी डालने का प्रयास किया कि इस सुरंग के निर्माण के दौरान दुर्घटना की स्थिति में मजदूरों के बाहर आने का इंतजाम क्यों नहीं था। आपने इस सवाल को भी पीछे धकेलने का प्रयास किया कि भूकंप की दृष्टि से बेहद संवेदनशील होने के बावजूद इस सुरंग को बनाने से पहले जियोलॉजिकल और जियोटेक्निक सर्वे क्यों नहीं किया गया, और यदि किया गया तो उस पर अमल क्यों नहीं हुआ। रेस्क्यू प्लान बार-बार फेल होते रहे, लेकिन जिम्मेदारी से बचने का प्लान पूरी तरह तैयार था। यदि मजदूरों के साथ कोई बात हो जाती तो आपने देवता को आगे कर दिया था ताकि सारा का सारा दोष देवता के सिर मढ़ा जा सके। लेकिन मैं यह साफ कर दूं कि पहाड़ के लोग देवता दयालु हैं, हिंसक नहीं। वे न्याय भी करते हैं। वे निर्दोष मजदूरों को क्यों सुरंग में फंसाते? बेतरतीब तरीके से पहाड़ काटोगे तो वो ये होगा ही। इसलिए अपनी गलतियों को देवताओं के सिर मढ़ने की कोशिश बिल्कुल मत करो। एक बात और, जब आपकी मशीनें फेल हो गई तो आखिरकार आपको मजदूरों को बुलाना पड़ा, लेकिन इसे आपका मीडिया मैनेजमेंट कहें या फिर मीडिया कर्मियों का दिमागी दिवालियापन कि उन मजदूरों के नाम और फोटो मुख्य मीडिया से गायब थे। याद कीजिए, जब अंग्रेजी नामों वाली मशीनें आई तो चैनलों में उन मशीनों के फोटो वीडियो के साथ जमकर चर्चा हुई। मजदूरों को क्रिसमस तक निकाल देने जैसा निराशाजनक बयान देने, बार-बार सुरंग के पास बने अस्थायी मंदिर में जाकर पूजा करने वाले ऑस्ट्रेलियाई अर्नोल्ड डिक्स की तस्वीरें कितनी बार और कितनी तरह से छपी आप जानते हैं। लेकिन जो रैट माइनर्स अपनी जान हथेली पर रखकर आखिरकार मजदूरों को बचाने में सफल रहे, उनका नाम तक लेने की तथाकथित मुख्य मीडिया ने जरूरत नहीं समझी। क्यों?
और संभव हो तो इन रैट माइनर्स और अर्नोल्ड डिक्स को दिए गए पारिश्रमिक की भी पड़ताल कर लीजिएगा। एक खबर तो यह भी छपी है कि रैट माइनर्स ने यह कहकर पारिश्रमिक लेने से इनकार कर दिया कि यह मानवता का काम था। हम रैट माइनर्स टीम के सदस्य फिरोज, मुन्ना कुरैशी, राशिद, इरशाद, अंकुर, जतिन, नसीम, सौरभ, नसीर, वकील हसन और देवेंद्र को सलाम करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अंत में इतना जरूर कहूंगा कि ये जो आपका मीडिया टूटा पहाड़ का गुरूर, बाहर आए मजदूर, इस टाइप के हेडिंग दे रहा था, तो उन्हें बता दो कि ये हिमालय है, इसने तुम्हारी विशालकाय मशीनों का गुरूर तोड़ा है और घुटनों के बल जाकर छैनी हथौड़े से छेद करने वालों को आशीर्वाद दिया है। इसलिए इन्हें आगाह कर दो कि हिमालय को लेकर ऐसी हल्की जुमलेबाजी न करें। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।